India versus West Indies जो मुकाबला होने वाला है, इसकी जो स्क्वाड है वो अनाउंस हो चुकी है और मुकाबले में टोटल पाँच टी ट्वेंटी मुकाबला खेला जाएगा, पाँच टी ट्वेंटी मुकाबला खेला जाएगा वेस्ट इंडीज़ और टीम इंडिया के बीच में, जिसमें से जो कैप्टन है वो हार्दिक पांड्या को बनाया गया। चलिए आप लोगों को सबसे पहले स्क्वाड बता देते हैं। आप लोगों को टीम इंडिया की तरफ से ईशान किशन देखने को मिलेंगे, शुभमन गिल देखने को मिलेंगे, यशस्वी जायसवाल देखने को मिलेंगे, तिलक वर्मा देखने को मिलेंगे, सूर्य कुमार यादव देखने को मिलेंगे। सूर्य कुमार यादव को उप कप्तान यानी वाइस कैप्टन बनाया गया है। वहीं संजू सैमसन देखने को मिलेंगे, हार्दिक पांड्या देखने को मिलेंगे। As a captain Hardik Pandya को कैप्टन बनाया गया है वेस्ट इंडीज टी ट्वेंटी मुकाबले के लिए। वहीं अक्षर पटेल देखने को मिलेंगे, युजवेंद्र चहल देखने को मिलेंगे, कुलदीप यादव देखने को मिलेंगे, रवि बिश्नोई देखने को मिलेंगे, अर्शदीप सिंह देखने को मिलेंगे, उमरान मलिक देखने को मिलेंगे, आवेश खान देखने को मिलेंगे और मुकेश कुमार देखने को मिलेंगे। मुकेश कुमार को मौका मिला है, वहीं यशस्वी जायसवाल को मौका मिला है, तिलक वर्मा को मौका मिला है, संजू सैमसन को मौका मिला है और साथ में अर्शदीप सिंह, रवि बिश्नोई, कुलदीप यादव, काफ़ी सारे प्लेयरों को मौका मिला है। लेकिन यही काफ़ी ज़्यादा नाम रिंकू सिंह का आ रहा था कि रिंकू सिंह को भी मौका दिया जाना चाहिए था, क्योंकि जिस प्रकार से रिंकू सिंह ने परफॉर्मेंस किया था एटलीस्ट टी ट्वेंटी मुकाबले में रिंकू सिंह को मौका देना चाहिए था। सब लोग रिंकू सिंह का जो नाम है वो काफ़ी ज़्यादा ले रहे हैं, लेकिन एक नए प्रतिभाशाली खिलाड़ी यशस्वी जायसवाल को मौका मिला है, क्योंकि यशस्वी जायसवाल काफ़ी समय से वेट कर रहे थे, काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस कर रहे थे। वहीं तिलक वर्मा को भी मौका मिल चुका है टीम इंडिया टी ट्वेंटी दौरे में और वहीं जो कैप्टन है वो Hardik Pandya, vice captain Surya Kumar Yadav हैं। टोटल पाँच टी ट्वेंटी मुकाबला खेला जाएगा जो तीन अगस्त से तेरह अगस्त तक खेला जाएगा। पहला जो टी ट्वेंटी मुकाबला होगा वेस्ट इंडीज़ के खिलाफ वो तीन अगस्त को होगा, उसके बाद छः अगस्त को होगा, उसके बाद आठ अगस्त को होगा और इस प्रकार से जो मुकाबले हैं टोटल पाँच मुकाबले खेले जाएंगे और जो आखिरी मुकाबला है वो तेरह अगस्त को खेला जाएगा टीम इंडिया और वेस्ट इंडीज़ के बीच में, जिसमें से पंद्रह पंद्रह खिलाड़ी को चयन कर लिया गया, स्क्वाड को चयन कर लिया गया है। अब देखते हैं आखिरकार पाँच टी ट्वेंटी में पंद्रह में से किन किन प्लेयरों को प्लेइंग इलेवन में जगह दी जाती है और पाँच टी ट्वेंटी मुकाबला है। उससे पहले टेस्ट होगा, उसके बाद ओडीआई होगा और ये टी ट्वेंटी का स्क्वाड है जिसमें से हार्दिक पांड्या को कैप्टन बनाया गया है और टेस्ट और ओडीआई में तो रोहित शर्मा कैप्टन है। मुकाबला काफ़ी शानदार और काफ़ी लाजवाब होने वाला है वेस्ट इंडीज़ के खिलाफ, क्योंकि यशस्वी जायसवाल को मौका मिला है, तिलक वर्मा को मौका मिला है, मुकेश कुमार को मौका मिला है और अर्शदीप सिंह को तो पहले से मौका मिल चुका है। अर्शदीप अर्शदीप सिंह जो है वो पहले से अच्छा परफॉर्मेंस कर रहे हैं और संजू सैमसन को काफ़ी समय बाद फिर से मौका मिला है और संजू सैमसन को लोग चाह रहे थे कि फिर से टीम इंडिया में वापस आएँ और अपना जलवा बिखेरें। वैसे जरूर कमेंट करके बताएं कि आप लोग को क्या लगता है इन स्क्वाड में से बेहतरीन परफॉर्मेंस कौन से प्लेयर कौन कौन से प्लेयर कर सकते हैं। नीचे आप लोग कमेंट बॉक्स में अपनी प्लेइंग इलेवन कमेंट करें या फिर कौन से नए प्लेयर जो हैं वो टीम इंडिया में शामिल हो सकते थे ये कमेंट करें। फिर मिलेंगे दूसरी वीडियो को लेकर के, तब तक के लिए आप लोग अपना ख्याल रखें। जय हिंद, जय भारत।